Yes, good morning once again students. बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण पाठ सात वचन। लास्ट जो चैप्टर था लेसन सिक्स, हमने पढ़ा था लिंग। लिंग क्या होते हैं? संज्ञा के जिस रूप से हमें पुरुष या स्त्री जाति का बोध हो वो लिंग कहलाते हैं। और अब पढ़ेंगे हम वचन। दिए गए चित्रों को देखिए और नीचे लिखे वाक्यों को पढ़िए। देखो बेटा, आपके सामने दो पिक्चर शो हो रही हैं। एक में क्या है, लड़की नाच रही है। दूसरे चित्र में है लड़कियां नाच रही हैं। इसमें क्या है, एक लड़की, और इसमें है अनेक, बहुत सी लड़कियां। यह कुर्सी है, ये कुर्सियां हैं। देखो यहाँ पर यह एक के लिए प्रयोग किया गया है और यहाँ पर कुर्सियां हैं, तो यहाँ पर यह की जगह हमने ये को प्रयोग किया है। तो बच्चों, हमने देखा कि ऊपर के वाक्यों में लड़की और कुर्सी शब्द एक के लिए है, यानी कि ये देखो यहाँ पर एक लड़की है और यहाँ पर एक कुर्सी है, तो एक के लिए प्रयोग हुआ है। और यहाँ पर लड़कियां और कुर्सियां हैं, तो ये एक से अधिक के लिए प्रयोग हुआ है। तो इससे क्या पता चलता है कि शब्द के जिस रूप से संज्ञा के एक या अनेक होने का पता चले उसे वचन कहते हैं। ठीक है बेटा, संज्ञा क्या होती है? जैसे कुर्सी हो गई, लड़की हो गई, बच्चा हो गया, ये सब क्या संज्ञा के रूप हैं। तो इन से हमें, इन शब्द के जिस रूप से हमें उनके एक या अनेक, एक तो आपको पता ही है सिंगल, अनेक मतलब जहाँ पर बहुत सारी होती हैं। जैसे यहाँ पर एक लड़की नाच रही है और दूसरे चित्र में दिया हुआ है लड़कियां, तो यहाँ पर अनेक हो गई ना। ऐसे ही इस पिक्चर में कुर्सी एक है और दूसरी पिक्चर में कुर्सियां अनेक हैं। तो यानी कि एक या अनेक होने का पता चलता है, उसे हम वचन कहते हैं। वचन के दो प्रकार होते हैं। जैसे हमने लिंग में पढ़ा था, लिंग के भी दो भेद होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। ऐसे ही वचन के भी प्रकार दो होते हैं, एक वचन और बहुवचन। एक वचन जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है, शब्द के जिस रूप से उसके एक होने का पता चले उसे एक वचन कहते हैं। बच्चों, जैसे कि इसके नाम से ही पता लग रहा है, एक वचन मतलब एक, एक, एक शब्द आ गया ना, तो एक शब्द का यहाँ पर अर्थ लगता है कि जब हमें किसी एक के बारे में पता चला है, यानी कि जिस रूप से एक के होने का पता चले वो एक वचन कहलाता है। जैसे हमने ऊपर चित्र में देखा था लड़की कुर्सी, वो एक थे तो वो एक वचन के उदाहरण हैं। आपके समक्ष और उदाहरण दिए गए हैं, माला, बालक, पुस्तक, पक्षी आदि। यानी कि ऐसे बहुत से उदाहरण हैं जो एक वचन के लिए प्रयोग किए जाते हैं।
नेक्स्ट आता है बहुवचन। बहुवचन क्या होता है? शब्द के जिस रूप से एक से अधिक होने का पता चले उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे हमने चित्र में देखा था, लड़की का बहुवचन हो गया था लड़कियां और कुर्सी का बहुवचन हो गया था कुर्सियां। तो इस प्रकार शब्द के जिस रूप से उसके एक से अधिक, यानी कि एक से ज्यादा, एक से ज्यादा दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, हंड्रेड भी हो सकते हैं, उससे ज्यादा भी हो सकते हैं, तो उन सबको हम बहुवचन में ही काउंट करेंगे। इसके उदाहरण दिए हैं मालाएं, बालकों, पुस्तकें, पक्षियों आदि। ऐसे अनेक शब्द होते हैं जो बहुवचन के लिए प्रयोग किए जाते हैं। अब देखो वचन का प्रभाव। वचन का प्रभाव क्या होता है, पड़ता है। लड़की खेल रही है। अब अगर हम वचन बदल देते हैं तो क्या सेंटेंस बनेगा? लड़कियां खेल रही हैं, यानी कि लड़की खेल रही है एक वचन है, और अगर हम इसको बहुवचन में परिवर्तित करते हैं तो बनेगा लड़कियां खेल रही हैं। नेक्स्ट है पेड़ हिल रहा है। पेड़ हिल रहा है, अब पेड़ों तो लिखेंगे नहीं, पेड़ का बहुवचन भी पेड़ ही होता है, लेकिन जब हम इसमें वाक्य बदलेंगे, वचन बदलेंगे, वाक्य में परिवर्तन करेंगे, तो हम इसमें जो क्रियापद होती है उसको बदल देंगे, क्रिया को। जैसे अब रहना, रहे हैं, देखो यहाँ पर पेड़ हिल रहा है, यहाँ पर आया रहा है, तो जब आया पेड़ हिल रहे हैं, रहे हैं का यहाँ पर क्या हमें दर्शाता है कि ये वाक्य बहुवचन के लिए प्रयोग किया गया है, क्योंकि हम एक वचन में रहा है, पढ़ रहा है, खा रहा है, कर रहा है, सो रहा है, इस तरह प्रयोग करते हैं। और जब हम इनको बहुवचन में प्रयोग करेंगे तो वहां पर रहे हैं शब्द का प्रयोग हो जाएगा, जैसा कि आपके सामने स्क्रीन पर शो हो रहा है। तो इसमें क्या दिखाई दे रहा है कि पेड़ हिल रहे हैं, इसमें बहुवचन को शो कर रहा है। ठीक है, साधु ने भोजन किया। अब यहाँ पर साधु का बहुवचन क्या बनेगा बेटा? साधुओं ने। भोजन, भोजन नहीं बदलेगा, क्रिया किया है वो भी नहीं बदलेगी, तो यहाँ पर साधु का बहुवचन बनेगा साधुओं। तो इसका हम वचन बदलने पर क्या होगा, वचन का प्रभाव क्या पड़ेगा इसके ऊपर? साधुओं ने भोजन किया।
ठीक है बच्चा? तो ये बेटा आदर देने के लिए एक व्यक्ति के लिए भी बहुवचन का प्रयोग किया जाता है। देखो, जब हम किसी बड़े के बारे में बात करते हैं, जब हम किसी को रिस्पेक्टफुली बात करते हैं या किसी को रिस्पेक्ट देते हैं, तो हम उसमें देखते हैं कि किस प्रकार जो है हम उसमें क्रिया में परिवर्तन करते हैं। वहां पर हम बहुवचन शब्द का प्रयोग करेंगे। कर्ता एक वचन है, लेकिन जो क्रिया होती है वो बहुवचन में परिवर्तित हो जाती है आदर सम्मान के लिए। ठीक है, यानी कि वचन का प्रभाव, जैसे दादाजी आ रहे हैं, वैसे हम लिखते दादाजी आ रहा है, तो बड़ा मतलब वो लगता है, ऑकवर्ड सा लगता है और गलत लगता है, जबकि ये वाक्य सही नहीं है। आ रहा है तो ऐसे लगता है किसी की इंसल्ट कर रहे हैं। जब हम किसी से रिस्पेक्टफुली बोलते हैं, जैसे मम्मी जी खाना बना रही हैं, हैं ये जो बिंदी आती है ना बेटा है के ऊपर, इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होना। है जो शब्द होता है वो एक वचन के लिए प्रयोग होता है, और जब है के ऊपर ये बिंदी लग जाती है, अनुस्वार लगता है, तो यहाँ पर ये क्या कहलाता है, है बन जाता है ये। तो ये हम बहुवचन के लिए प्रयोग करते हैं। और बहुवचन का प्रयोग किया तो इसका मतलब ये नहीं कि दादाजी बहुत सारे हो गए। बड़ों को आदर सम्मान देने के लिए भी हम यहाँ पर बहुवचन का प्रयोग करते हैं, यानी कि एक व्यक्ति के लिए हम बहुवचन का प्रयोग करते हैं। जैसे दादाजी आ रहे हैं, गांधी जी महान थे। महान था तो नहीं लिखा ना हमने, क्योंकि ये हमारे रिस्पेक्टेड हैं, हम इनका सम्मान करते हैं, ये हमारे सम्मानीय हैं, तो इसलिए हम इनको बोलते हैं गांधी जी महान थे। तो बच्चों, आपको वचन का प्रभाव समझ में आ गया होगा कि वचन का जो प्रभाव है वाक्यों पर किस प्रकार पड़ता है। अब हमारे समक्ष एक तालिका दी गई है, एक वचन और बहुवचन की तालिका। आइए अब हम इसको पढ़ते हैं। आंख, आंखें, रात, रातें, किताब, किताबें, गायें, गायें, कमरा, कमरे, नदी, नदियां, कुर्सी, कुर्सियां, लड्डू, लड्डुओं। कहते हैं ना लड्डू का भोग लगाया, मैंने लड्डुओं को, मैंने लड्डुओं को बांटा या लड्डुओं का भोग लगाया। लड्डू तो सिंगल हो गया ना कि मैंने एक लड्डू का, लड्डुओं का मतलब जब क्वांटिटी में होते हैं। <clears throat> कोवा, कोवा एक वचन है और कोई इसमें बहुवचन है। भेड़, भेड़े, हाथी, हाथियों, ऊंट, ऊंटों, कहानी, कहानियां, माला, मालाएं, चिट्ठी, चिट्ठियां, भाषा, भाषाएं।
बिल्ली, बिल्लियाँ। देखो अब बिल्ली है, देखो बेटा ये बात बहुत ध्यान से देखने की है। यहाँ पर अब क्या हुआ, ला पे बड़ी की मात्रा है, ये बात ध्यान से सुनो बच्चों, बिल्ली में ला पे बड़ी की मात्रा है। जब हम इसको बहुवचन में बदलते हैं तो ला की मात्रा जो है ये आधे ला पर आ जाएगी और छोटी की मात्रा बन जाएगी, और आखिर में या बहुवचन शब्द, यानी कि जब हम एक वचन से बहुवचन में किसी शब्द को बदलते हैं और अगर उस एक वचन शब्द में बड़ी ई की मात्रा का प्रयोग किया गया है तो बहुवचन में वो बदलकर छोटी ई की मात्रा हो जाती है, यानी कि यहाँ ए, इससे पहले वहां पर बड़ी ई की जगह छोटी ई की मात्रा का प्रयोग किया जाता है। जैसे आपके सामने है बिल्ली, बिल्लियां। चूहा, और ये देखो यहाँ पर ये हुआ है कि यहाँ पर चूहा का चूहे, रुपया, रुपया का ए में कन्वर्ट हो गया रुपये। अब देखो बेटा, आप लोग मोस्टली देखते हो कि जो मेडिकल की शॉप होती है, मेडिसिन जहाँ से मिलती है, तो मेडिकल स्टोर जहाँ पर होता है वहाँ पर दवाइयाँ लिखा होता है, मोस्टली स्पेलिंग अलग होती है, वहाँ पर बड़ी ई लिखा होता है। तो दिस इज अ रॉन्ग. जब हम इसको बहुवचन में बदलते हैं तो जो ई है ये छोटी ई में कन्वर्ट हो जाती है। दवाई, दवाइयाँ, क्योंकि यहाँ यहाँ जो है अधिक मात्रा के लिए प्रयोग किया गया है कि यहाँ पर दवाइयाँ बहुत सारी हैं और दवाई जो है एक वचन के लिए प्रयोग किया जाता है। तो अब हमारा हो गया दवाई, दवाइयाँ, घड़ी, घड़ियाँ, वस्तु, वस्तुएं, बात, बातें, मक्खी, मक्खियाँ, कली, कलियाँ, सिपाही, सिपाहियों, तिथि, तिथियाँ, कविता, कविताएं, महिला, महिलाएं, कन्या, कन्याएं, मेला, मेले, बच्चा, बच्चे। तो बेटा इस प्रकार जो है हम एक वचन से बहुवचन में इनको परिवर्तित करते हैं। आइए अब इस पाठ का देखते हैं हमने क्या पढ़ा इस पाठ में। शब्द के जिस रूप से संज्ञा के एक या अनेक होने का पता चले उसे वचन कहते हैं। वचन दो प्रकार के हैं, एक वचन और बहुवचन। तो बच्चों आज हमने पाठ पढ़ा है वचन। मैं एक बार फिर से इसको दोहरा देती हूँ, आप ध्यान से सुनिए। वचन किसे कहते हैं? एक शब्द के जिस रूप से एक या अनेक होने का पता चले उसे वचन कहते हैं। वचन के दो प्रकार होते हैं, एक वचन और बहुवचन। एक वचन शब्द के जिस रूप से उसके एक होने का पता चले उसे हम एक वचन कहते हैं, जैसे माला, बालक, पुस्तक, पक्षी आदि। और बहुवचन क्या होता है? शब्द के जिस रूप से उसके एक से अधिक होने का पता चले उसे बहुवचन कहते हैं। ठीक है? और जैसे इसमें दिखाया गया है कि इस पे वचन का प्रभाव क्या पड़ता है। यहाँ पर वचन का प्रभाव होता है जब हम एक वचन से बहुवचन में बदलते हैं तो वो वचन का प्रभाव होता है। और जैसे कई शब्द जो हैं उनका वचन एज इट इज आता है, संज्ञा का रूप जो है सेम आता है, लेकिन उसमें क्रिया में परिवर्तन हो जाता है। जैसे पेड़ हिल रहा है तो रहा है को अब बहुवचन बदलने के लिए इस वाक्य में हम करेंगे पेड़ हिल रहे हैं। यस बच्चों, आज हमने वचन चैप्टर को पढ़ा। आप इस पाठ को ध्यान से पढ़ेंगे और समझेंगे।